तो दोस्तों हम और आप लोग पिछले काफ़ी महीने से अनलिमिटेड Free 5G का मज़ा यहाँ पे उठा रहे हैं जियो और एयरटेल के ऊपर। लेकिन क्या आप लोग ये चीज़ जानते हैं कि TRAI, telecom regulatory authority of India, जो कि कंट्रोलिंग एक अथॉरिटी है इन सभी टेलीकॉम कंपनीज के ऊपर, वो अब यहाँ पे सख्ती से पेश आ रहे हैं Free 5G data offer को यहाँ पर लेकर। दरअसल बात यहाँ पर यह है कि ये बात शुरू हुई थी सात महीने पहले से, जब वी ने, वोडाफोन आइडिया ने यहाँ पे कंप्लेंट की थी TRAI के पास में कि भाई ये जो कंपनी है एयरटेल और जियो, ये यहाँ पे प्रेडेटरी प्राइसिंग यहाँ पे रख रही है अपने टेरिफ प्लान्स के, मतलब कि ऐसी प्राइसिंग रख रही है जिससे कंपटीशन को यहाँ पे किल कर दे और अपनी डुओपोली बनाने की यहाँ पे कोशिश कर रही है। और साथ ही में यहाँ पे वी ने जो Free 5G offer यहाँ पे एयरटेल और जियो ने चला रखा है पिछले काफी महीनों से, इसको लेकर भी यहाँ पे कंप्लेंट की थी। हालांकि वी की कंप्लेंट से उस टाइम पर कुछ भी नहीं हुआ था। TRAI ने वी को सीधा जवाब दे दिया कि भाई एयरटेल और जियो जो प्राइसिंग यहाँ पे रख रहे हैं वो बिलो कॉस्ट यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं है उनके टेरिफ प्लान्स की प्राइसिंग, तो हम उन्हें यहाँ पे ये ऑफर देने से यहाँ पे रोक नहीं सकते हैं। और और उन्होंने यहाँ पे वी को भी फटकार लगाई थी कि भाई आप लोग भी तो अपने हीरो अनलिमिटेड प्लान के अंदर रात को 12 बजे के बाद से 6 बजे तक सुबह अनलिमिटेड 4G data देते हो, उसका क्या यहाँ पर, तो मतलब ये तो दोगलापन हो गया ना, हम अनलिमिटेड दे तो दें, दूसरा दे तो भाई फिर वो डुओपोली हो रही है। तो लेकिन इसके बाद अब जो TRAI है वो सही में सख्ती से पेश यहाँ पर आ रही है जियो और एयरटेल के साथ में। लेटेस्ट जो रिपोर्ट है उनसे हमें पता चला है कि भाई जो जियो और एयरटेल है उसे यहाँ पे TRAI ने साफ शब्दों में कहा है कि आपका अनलिमिटेड Free 5G जो प्लान है, जो आप यहाँ पे डेटा दे रहे हो अनलिमिटेड 5G के अंदर, उसको लेकर जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है उसे यहाँ पे बिल्कुल खोल कर हमारे सामने क्लियर करो। तो TRAI के इस डायरेक्शन के रिस्पॉन्स में सबसे पहले एयरटेल का जवाब यहाँ पर आता है। दरअसल एयरटेल की तरफ से ये बोला गया है कि भाई वो यहाँ पे अनलिमिटेड 5G नहीं दे रहे हैं, पर मंथ का जो कैप है यहाँ पे FUP लिमिट है वो यहाँ पे 300 GB की रखी गई है। मतलब कि जो आपकी एयरटेल की सिम है उसके ऊपर आप जो अनलिमिटेड 5G चला रहे हो, ऐसा नहीं है आप 30 दिन के अंदर कितना भी चला सकते हो, उसकी लिमिट है यहाँ पे 300 GB की। और उसके बाद यहाँ पे जवाब आता है जियो का। जियो ने ये तो नहीं बताया कि उनकी लिमिट यहाँ पर कितने की है पर मंथ की, कितने जीबी की, लेकिन यहाँ पे जियो ने साफ शब्दों में बोला है कि यहाँ पे अनलिमिटेड से मतलब इनफाइनाइट नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि अनलिमिटेड बोल दिया है तो इनफाइनाइट है। जियो ने थोड़ा सा इसे मोड़ तोड़ के यहाँ पे जवाब दिया। उन्होंने यहाँ पे बोला है कि हम स्पीड को कंट्रोल करते हैं, नेटवर्क को कंट्रोल करते हैं एक पर्टिकुलर डाटा यूजेज के बाद में। और पर्सनली मैंने भी देखा है जब आप एक दिन में बहुत ज़्यादा 5G data use कर लेते हो तो मुझे लगता है कि हाँ स्पीड ये यहाँ पे थोड़ी सी कैप कर देते हैं, तो इस तरीके से यहाँ पे यहाँ पे FUP का ध्यान रख रहे हैं। अब देखिए जो अनलिमिटेड वाला ऑफर है ना, इसको लेके जो विवाद है TRAI के पास, ये पहली बार बिल्कुल भी नहीं किया है। दरअसल 2016 में आपको पता है जियो जब आया था उन्होंने यहाँ पे एक साल तक बिल्कुल अनलिमिटेड 4G data यहाँ पे दिया था। उसी टाइम पर एयरटेल और वी ये दोनों कंपनीज गई थी TRAI के पास जियो के लिए कंप्लेंट करने की भाई ये अनलिमिटेड नहीं दे सकते हैं तो इनकी मोनोपोली बन जाएगी इंडिया के अंदर। लेकिन अब दिक्कत यहाँ पर यह है कि TRAI ने खुद अनलिमिटेड क्या होता है इस टर्म को लेके अभी तक कोई क्लैरिफिकेशन दिया ही नहीं है। तो इंडियन टेलीकॉम इंडियन टेलीकॉम सेक्टर के अंदर इसको लेके कोई क्लैरिफिकेशन नहीं है कि यहाँ पे जो अनलिमिटेड है उसका मतलब क्या समझा जाए। तो इसीलिए जियो यहाँ पे बोल रहे हैं अनलिमिटेड का मतलब यहाँ पे हमारा इनफाइनाइट डाटा से बिल्कुल भी नहीं है। हालांकि TRAI की तरफ से एक चीज बिल्कुल क्लियर कर रखी है, वो रूल ये है कि भाई FUP लिमिट कुछ ना कुछ होनी चाहिए यहाँ पे, जिसके बाद यहाँ पे स्पीड के ऊपर कैप लग जाएगी, मतलब कि स्पीड यहाँ पर कम हो जाएगी। लेकिन दिक्कत यहाँ पर कुल मिलाकर यही हो जाती है कि कुल मिला के कोई भी मतलब फुल फ्लैज क्लियरिफाई नहीं किया गया रूल्स एंड रेगुलेशन को कि भाई कंपनी किस तरीके से अनलिमिटेड माने और किस तरीके से अनलिमिटेड ना माने, क्या अनलिमिटेड होता है और क्या अनलिमिटेड यहाँ पर नहीं होता है। तो इस चक्कर में वाद विवाद इस अनलिमिटेड को लेकर चलता रहता है और समय समय पर TRAI के पास इस तरीके की कंप्लेंट्स कंपनी एक दूसरे को लेकर यहाँ पर करती रहती हैं। बाकी भाई वी की गले की हड्डी बना हुआ है एयरटेल और जियो का अनलिमिटेड 5G, वो तो आपको सबको पता ही है। वी ने भी अब अपना 5G कमर्शियली लॉन्च कर दिया है, लेकिन कोई भी अनलिमिटेड प्लान के साथ लॉन्च नहीं किया है एयरटेल और जियो की तरफ तरह से, और बिल्कुल ही मतलब लिमिटेड लोकेशन के ऊपर, मतलब महाराष्ट्र और दिल्ली के अंदर इक्की दुक्की लोकेलिटीज़ के अंदर यहाँ पे लॉन्च किया है। तो भाई वी की गले की हड्डी इतनी आसानी से नहीं जाने वाली है, ऐसे कंप्लेंट करके उनका काम नहीं चलने वाला है। उन्हें ज़मीनी स्तर पे खुद करना पड़ेगा, खुद कस्टमर्स को अच्छी सर्विस देनी पड़ेगी और सीधी टक्कर लेनी पड़ेगी सर्विसेज के साथ में यहाँ पे जियो और एयरटेल के साथ में, तभी जाके बात बन सकती है। हालांकि यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि भाई ये जो अनलिमिटेड 5G चल रहा है पिछले काफ़ी महीने से आप चला रहे हो, पहले जियो वालों ने दिया, उसके बाद एयरटेल भी कूद पड़े अनलिमिटेड 5G के चक्कर में यहाँ पे। तो भाई ये ज़्यादा समय तक अब नहीं चलने वाला है, मतलब मुझे लगता है 2024 के शुरू में ही आपको प्लान्स वगैरह देखने को मिल जाएंगे। अब वो दस जी बी पर डे का आए, तीस जी बी पर डे का आए, जो भी प्लान आएंगे मुझे नहीं पता है क्या होंगे, लेकिन हाँ ये अनलिमिटेड 5G अब बहुत ही जल्दी खत्म होने वाला है कुछ ही महीनों के अंदर। तो तैयार हो जाए एक बार फिर से वही रिचार्ज करवा के और लिमिट के अंदर डाटा यूज़ करने के लिए। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, आपके क्या विचार है कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। चैनल पर नहीं पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबाना, और मैं मिलता हूँ हमेशा एक तरह से नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय एंड टेक केयर।